Hey guys, welcome to my channel Taste to Learn. तो चलिए आज हम अपने जो friction चैप्टर स्टार्ट किया है उसको नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं, जिसमें आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैसे व्हील्स friction को रिड्यूस करते हैं। प्रीवियस वीडियो में बेसिकली हमने देखा था कि कुछ ऐसे जैसे ल्यूब्रिकेंट्स का यूज़ करके friction को रिड्यूस किया जा जा सकता है, पाउडर का यूज़ करके रिड्यूस किया जा सकता है, ऑयल्स का यूज़ करके रिड्यूस किया जा सकता है friction को। और इंक्रीज़ करने के लिए हमने क्या देखा था, इस तरह के जो टायर्स और ये जो शूज़ में ग्रूव्स बनाए जाते हैं, इन सभी का यूज़ करके friction को इंक्रीज़ किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर ली हैं। तो आज हम देखते हैं कि कैसे जो व्हील्स हैं, जो हम व्हील्स का यूज़ करते हैं, उसका यूज़ करके friction को रिड्यूस किया जा सकता है। अगर आपने अभी तक इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का टॉपिक। अब सबसे पहले आप करिए क्या कि आप ना एक बैग लीजिए और उस बैग में कोई भी व्हील्स ना लगे हों और आप उसे उठाने की कोशिश करिए, ठीक है। उसमें उतना ही सामान भरिए जितना आप एक दूसरा बैग लें और उसमें क्या हो, व्हील्स लगे हों, और फिर उसको ऐसे, क्योंकि व्हील्स है तो उसको हम क्या करेंगे, खींचने की ही कोशिश करेंगे, रोल करेंगे। तो आप क्या देखेंगे कि ये जो बैग जिसमें बिल्कुल भी रोलर्स नहीं लगे हैं और हमें उसे क्या करना है, उठाना है, तो इसमें हमें ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी। But on the other hand एक ऐसा बैग जिसमें नीचे रोलर्स लगे हैं और उसको हमें सिर्फ पुल करना है, खींचना है, तो हमें वहाँ पे क्या लगेगी, मेहनत कम लग रही होगी। तो वहीं यहाँ पे इन्होंने हमें बताया हुआ है कि अगर कोई लगेज है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने हमें दिखाया है, तो इस लगेज को एक छोटा सा बच्चा भी पुल कर सकता है, चाहे इसमें ज़्यादा सामान ही क्यों ना रखा गया हो। तो सिमिलरली तो ऐसा होता क्यों है, क्योंकि जब when one body roll over the surface of another body, the resistance of its motion is called rolling friction. तो इस टाइम होता क्या है कि जब एक बॉडी है, क्योंकि ये क्या है, एक बॉडी है और इसके नीचे रोलर लगा हुआ है, जिसके कारण ये दूसरी बॉडी, मतलब कि जो फ्लोर है उसके ऊपर क्या कर रही है, मूव कर रही है। तो ये जो रेजिस्टेंस है of its motion is called rolling friction. तो इसी चीज़ को क्या कहा जाता है, रोलिंग friction कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे ये जो व्हील्स हैं ये रोल कर रहे हैं, तो रोलिंग friction को रिड्यूस करता है। It is always easier to roll than to slide a body over another body. जैसे कि अगर हम देखें कि जैसे आपको अभी मैंने बताया, इसको स्लाइड करना एक तो हो गया उठाना, अगर आपको कोई एक भा, भारी सा बॉक्स है, आपको क्या करना है, उसको स्लाइड करना, उसको धक्का मारना है, तो यहाँ पे हमें ज़्यादा एनर्जी लगेगी। But on the other hand अगर इसी बॉक्स के नीचे व्हील लगे हैं तो आपको इसको धक्का मारना बहुत ज़्यादा आसान होगा। वही यहाँ पे इन्होंने बोला है ये ईजियर होगा किसी भी बॉडी को रोल करना than to slide over another body. अब इसको याद करना इतना मुश्किल तो है नहीं, क्योंकि आप डेली लाइफ से इसे रिलेट कर सकते हैं। कोई भारी बॉक्स है उसको हमें सिंपली धक्का देना तो मुश्किल है, बट अगर उसमें नीचे रोल्स लगे हैं, व्हील्स लगे हैं, तो हमें उसको जो क्या कहते हैं धक्का देना वो हमारा ईजी होगा। This is the reason why it is convenient to pull luggage fitted with roller. इसीलिए इन्होंने बोला है कि यही कारण है कि जो लगेज है उसको हमें पुल करना ईजी लगता है जिसमें रोलर लगे हों। Can you now understand? तो आप ये समझ सकते हैं अब कि क्यों जो व्हील्स है वो एक ग्रेटेस्ट इन्वेंशन मानी जाती है मैनकाइंड की। अब यहाँ पे जैसे इन्होंने एक एक्टिविटी दी है तो इसमें भी क्या इन्होंने हमें यही बताया हुआ कि कैसे रोलिंग friction उससे स्लाइडिंग से इजी है। देखिए यहाँ पे करना क्या है, हमें एक पेंसिल लेनी है, कुछ पेंसिलें लेनी है which are cylindrical in shape, जो सिलेंड्रिकल शेप की हो, ठीक है। Place them parallel to each other on a table, जैसे कि उसको पैरेलल प्लेस कर देना है टेबल के ऊपर और उसके ऊपर एक थिक बुक रख देनी है, जैसे कि इस फिगर में हमें दिखाया हुआ है। Now push the book, अब क्या करना है, बुक को पुश करना है। You observe, जब हमने बुक को पुश किया तो हम क्या देखेंगे कि जो पेंसिल इसके नीचे लगी हुई है ना वो भी रोल करने लग गई हैं। जैसे जैसे बुक मूव कर रही है वैसे वैसे ये पेंसिलें भी मूव कर रही हैं। आप ये ईजी से एक्सपेरिमेंट अपने घर में करके देख सकते हैं। तो आपको क्या लगेगा कि जो बुक इस तरह मूव कर रही हैं, जब सिर्फ बुक टेबल पे पड़ी थी और उसके नीचे कोई पेंसिल नहीं थी तो तब हम क्या कर रहे थे, बुक को सिर्फ स्लाइड कर रहे थे। मतलब कि स्लाइडिंग के कंपैरिजन में अब बुक को मूव करना ईजी हो रहा है। तो इससे आप समझ पा रहे हैं कि that resistance of motion of book has been reduced. तो इससे क्या हुआ कि अब बुक का जो रेजिस्टेंस है वो रिड्यूस हो गया है। Have you seen heavy machinery being moved by placed logs into it? तो आपने देखा होगा कि मतलब लकड़ियों का ऐसा गट्ठा लगा रख देंगे और उसके ऊपर मशीन्स रख देंगे। लकड़ियों को मतलब लॉग्स का यूज़ करके जो हैवी मशीनरी है उनको क्या किया जाता है, मूव किया जाता है, क्योंकि उनको डायरेक्टली स्लाइड करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएगा एज़ कंपैरिजन टू मूविंग। मतलब कि रोलिंग ईजी होगा बट स्लाइडिंग क्या हो होगा, रोलिंग के कंपैरिजन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा। वही यहाँ पे इन्होंने बोला है since rolling friction is smaller than the sliding friction, मतलब कि अब जो रोलिंग friction है ये स्लाइडिंग friction से कम है। तो क्या आपको यहाँ पे कुछ याद आ रहा है कि हमने एक स्टैटिक friction के बारे में भी बात किया था, तब हमने क्या कहा था कि जो स्टैटिक friction है वो ज़्यादा होता है as comparison to sliding friction, क्योंकि कोई चीज़ स्टैटिक में है तो उसको हमें ज़्यादा एनर्जी मतलब ज़्यादा फोर्स लग रही है उसको मोशन में ले आने के लिए। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जो स्लाइडिंग friction है वो क्या है, ज़्यादा है as comparison to rolling friction. मतलब बात तो वही होगी ना कि रोलिंग friction स्लाइडिंग से क्या है, कम है। तो यहाँ से हम एक रिजल्ट निकाल सकते हैं कि सबसे पहले क्या आ जाएगा, सबसे पहले आ जाएगा स्टैटिक friction, और स्टैटिक friction मतलब सबसे ज़्यादा है, उसके बाद स्लाइडिंग, उसके बाद रोलिंग। मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि किसी चीज़ को रोल करना ईजी है एज़ कंपैरिजन टू उसकी स्लाइड करना, और स्लाइड करना ईजी है as comparison to this static. मतलब कि अब इससे आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि रोलिंग आसान है स्लाइडिंग के कंपैरिजन और स्लाइडिंग आसान है रोलिंग के कंपैरिजन। तो यही था इसमें जो मेन, इससे हमें पूरा रिजल्ट निकला। हम नेक्स्ट देख लेते हैं आगे इन्होंने क्या बोला है। Sliding is replaced in most machines by rolling by the use of ball bearing bearing. मतलब कि स्लाइडिंग को रिप्लेस किया गया है रोलिंग से मशीन्स में बॉल बियरिंग का यूज़ करके, क्योंकि अब इससे क्या हो जाती है, रोलिंग हो जाती है। Common example are the use of ball bearings between hubs and the axles of ceiling fans and bicycles. मतलब कि जो सीलिंग फैंस में बॉल बेयरिंग का यूज़ किया जाता है ताकि जो उनकी मोशन है, जो उनकी मूवमेंट है फैंस की या फिर बाईसाइकिल्स की, वो आसान हो सके। क्योंकि अब इससे क्या हो रहा है, बॉल बेयरिंग का यूज़ करके रोलिंग रोलिंग होती है और रोलिंग स्लाइडिंग के कंपैरिजन क्या है, आसान है। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने हमें फिगर में दिखाया हुआ है, ये सब क्या है, बॉल बेयरिंग है जिनका हम यूज़ करते हैं बाईसाइकिल में, और इसका यूज़ किया जाता है फैंस में ताकि उनमें जो भी friction है वो रिड्यूस हो सके, और friction रिड्यूस होगा तो रोलिंग friction रिड्यूस होगा तो फिर जो हमने पहले देखा था कि हीट एनर्जी, मतलब जो एनर्जी वेस्टेज हो रही है वो क्या होगी यहाँ पे फिर कम होगी। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। जो नेक्स्ट हमारी वीडियो आएगी उसमें हम बात करेंगे फ्लूइड friction के बारे में, और साथ ही साथ ये जो पूरा कंक्लूजन है इस चैप्टर का वो, और उसके बाद आपका ये वाला chapter, chapter number 9 friction, ये भी हो जाएगा कंप्लीट। तो वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। कोई भी डाउट हो आपके मन में तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.